श्मीरी लहसम के सरवोत्तम गुनवत्ता वाले बीज को खरीदने के लिए प्रसून एग्रोपार्थ गालिक सीड कमपनी 9-8-1-6-2-3-2-2-2-2 पर कॉल भी कर सकते हैं हिमाचल में कहीं से भी आप अपना ओरर हमें दे हलो एवरिवन सबसे पहले मैं थैंक यू साइंस्टार को बोलना चाहूंगी कि उन्होंने मुझे ये मुझे ये मौका दिया कि मैं फिर से स्कूल में आई और सब टीचर से इंटरेक्ट किया मेरी स्कूलिंग 10 त मैंने जी एसेस खल्यानी से की है और 11 और 12 साइंस्टार स्कूल से की है जब मैं 11 में आई थी तो एमडी सर मिस्टर रविंदर सिंघ ठाकूर प्रिंसिपर माम मिसिस अंजनार ठाकूर और मेरे physics teacher थे Mr. Rajinder Singh Thagur, उन तिरों का मुझे बहुत sport मिला है, बाकि दूसरे teacher मेरे bio के ma'am Mrs. Swati, उन्होंने भी बहुत sport किया है, तो उस time उन्होंने मुझे guide किया था कि NEET के लिए, कि NEET exam होता है, MBBS के लिए आपको किस तरह से त्यारी करनी है, तो मेरा base से है, तो मैं इनको बहुत बहुत thank you बोलना चाहूंगी, मुझे medical में interest आया जब मेरे teacher थे, 7th class में Mr. Prem Singh Thagur, तो उनकी guidance में मैंने ये, मुझे medical में interest आया कि ये चीज होती है, तो उसके बाद मुझे लगा कि मुझे doctor बनना है, और हमारे 12 से मैं पहली doctor बनूँगी, तो मुझे इसका बहुत proud है और parents के लिए बहुत proud moment है, तो मुझे उस time पे लगा था कि मैं medical में अच्छा कर सकती हूँ, मैंने पहले सोचा था कि मैं 12 के बाद ही exam दूँगी, मैंने दीया भी था first attempt, तो मेरे उस time पे 284 marks रहे थे first attempt में, उसके बाद लगडाउन लगा, तो मैंने BSC में admission ली, तो साथ साथ में time management नहीं हो पाया मेरा, तो first second attempt में नहीं हो पाया, तो मैंने graduation पे फिर focus किया कि मैं graduation complete कर लेती हूँ, तो उसके बाद कहीं ऐसा था कि मन में कि जो मैंने सोचा था वो तो मैं करी मी पा रही हूँ, तो मैंने उसके बाद एक drop लिया, तो उसमें coaching की और उसके बाद अभी मैंने 2024 में दिया था अपना और इस बार मेरा clear हो गया है.